नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। दोस्तों, सभी pension भोगियों के लिए बहुत ही गुड न्यूज़, बहुत ही अच्छी खबर निकल कर आ रही है। जी है दोस्तों, सारी खबरों को जानेंगे, उससे पहले आप इस वीडियो को अपनी तरफ से लाइक जरूर कीजिए, क्योंकि आपकी लाइक he हमारी मेहनत का फल होता है। दोस्तों, यहाँ पे पहली बड़ी खबर आ रही है कि यहाँ की सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैसला सुनाया है, जिसमें कहा है कि एक रिटायर्ड कर्मचारी को कोर्ट जाने आने में जो कठिनाई होती है, उससे जो सुप्रीम कोर्ट है या कोई भी लोअर कोर्ट है वो बेखबर नहीं हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि कर्मचारियों और pension भोगियों को नाहक में परेशान ना किया जाए। कर्मचारी और pension भोगी कोर्ट आने जाने में जो कठिनाई उनको आती है तो उससे कोई भी बेखबर नहीं हो सकता है, क्योंकि कर्मचारी और pension भोगियों की एक गरिमा होती है। कर्मचारियों और pension भोगियों को कोर्ट में घसीटना या कोर्ट में आना जाना भारी पड़ता है। ऐसे में दोस्तों, उनको कठिनाइयों को देखते हुए उनको नाहक में परेशान ना किया जाए। इसलिए जो उनकी pension से रिलेटेड मैटर है, Arrear से रिलेटेड मैटर है, pension रिवीजन से लेकर फैमिली pension तक जो भी रिलेटेड मैटर है तो उसको सॉल्व किया जाए, विभागीय स्तर पर उसको सॉल्व किया जाए। pension भोगी को या फिर कर्मचारी को कोर्ट के चक्कर ना काटना पड़े, इसका ध्यान रखा जाए। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ही अच्छा फैसला pension भोगियों और कर्मचारियों के पक्ष में सुनाया है, जिसमें कहा है कि एक रिटायर्ड कर्मचारी को कोर्ट आने जाने में जो तकलीफ होती है, जो कठिनाई होती है, उसे कोई बेखबर नहीं हो सकता है। अगर pension नियमों में एक से अधिक व्याख्या है तो उस व्याख्या की ओर ध्यान दिया जाए जिसमें pension भोगी का फायदा हो। जी हाँ दोस्तों, हर चीज के दो पहलू होते हैं, तो उस पहलू की ओर ध्यान दिया जाए जिसमें कर्मचारी या pension भोगी को तकलीफ ना हो। तो ऐसे में दोस्तों, यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ही गुड न्यूज, बहुत ही अच्छा फैसला सुनाया है, जिससे कि कर्मचारी और pension भोगियों को काफी फायदा होने वाला है। वहीं दोस्तों, दूसरी बड़ी खबर आ रही है सभी pension भोगियों के लिए। जी हाँ दोस्तों, चाहे केंद्रीय pension भोगी हो चाहे राज्य की pension भोगी हो, सभी pension भोगियों के लिए आज एक dedicated single window portal launch होने जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, जितने भी pension भोगी हैं, चाहे राज्य के pension भोगी हैं, चाहे केंद्रीय pension भोगी हैं, चाहे डिफेंस के हैं, चाहे रेलवे के हैं, सभी pension भोगियों को एक साथ जोड़ा जाएगा। इसके लिए एक dedicated single window portal launch किया जा रहा है। अब तक आपने देखा होगा कि राज्यों के लिए अलग से pension पोर्टल होते थे, स्टेट गवर्नमेंट के लिए अलग से, सेंट्रल के लिए अलग से, डिफेंस के लिए अलग से होते थे। लेकिन दोस्तों, अब सभी को एक साथ जोड़ा जाएगा। अब दोस्तों, सारी जानकारियां आपको उसी सिंगल विंडो पोर्टल से देखने को मिलने वाली है। चाहे आप कहीं के भी pension भोगी हो, आपको सभी जानकारी उसी डेडिकेटेड सिंगल विंडो पोर्टल से देखने को मिलेगी, जिसका आज उद्घाटन यहाँ पे पीएम मोदी करने वाले हैं।